Central bank of India ने आज यानी कि 20 अक्टूबर 2023 को अपने क्वार्टर थ्री के फाइनेंशियल रिजल्ट को पब्लिश कर दिया है। तो चलिए हम लोग इस रिजल्ट को देखते हैं और इसे एनालाइज करने की कोशिश करते हैं। ये इस बैंक के क्वार्टर टू का स्टैंड अलोन फाइनेंशियल रिजल्ट है और यहाँ सारे फिगर लैक्स में बताए गए हैं। मैं आपको फिगर्स को करोड़ में कन्वर्ट कर बताऊंगा। क्वार्टर टू में इंटरेस्ट अर्न्ड सात हज़ार तीन सौ इक्यावन करोड़ है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये सात हज़ार दो सौ पच्चीस करोड़ था और प्रीवियस ईयर के क्वार्टर टू में ये छः हज़ार एक सौ पचपन करोड़ था। तो इंटरेस्ट अर्न में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर नाइनटीन परसेंट का ग्रोथ हुआ है और सिक्वेंशियली इसमें दो परसेंट की बढ़त हुई है। क्वार्टर टू में टोटल इनकम आठ हज़ार चार सौ बारह करोड़ है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये आठ हज़ार एक सौ चौरासी करोड़ था और प्रीवियस ईयर के क्वार्टर टू में ये सात हज़ार पैंसठ करोड़ था। तो टोटल इनकम में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर उन्नीस परसेंट का ग्रोथ हुआ है और सिक्वेंशियली इसमें तीन परसेंट की बढ़त दिख रही है। क्वार्टर टू में ऑपरेटिंग प्रॉफिट एक हज़ार पाँच सौ तीस करोड़ है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये एक हज़ार आठ सौ अड़तीस करोड़ था और प्रीवियस ईयर के क्वार्टर टू में ये एक हज़ार सात सौ अड़तालीस करोड़ था। तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर बारह परसेंट की कमी हुई है और अगर सिक्वेंशियली देखें तो इसमें लगभग सत्रह परसेंट की गिरावट दिख रही है। क्वार्टर टू में provisions for non performing assets एक हज़ार नौ सौ उनतीस करोड़ है। आप देखिए इस क्वार्टर में टोटल प्रोविजंस नौ सौ सड़सठ करोड़ ही है, लेकिन provision for non performing asset total provision से ज़्यादा दिख रहा है। इसकी वजह है write back of provisions in standard advances. तो राइट बैक करने की वजह से provisions for non performing asset बढ़ गया है टोटल प्रोविजन से। प्रीवियस क्वार्टर में provisions for non performing asset दो सौ चौवालीस करोड़ था और प्रीवियस ईयर के क्वार्टर टू में ये एक हज़ार सत्तर करोड़ था। क्वार्टर टू में नेट प्रॉफिट छह सौ पाँच करोड़ के आसपास है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये चार सौ अट्ठारह करोड़ था और प्रीवियस ईयर के क्वार्टर टू में ये तीन सौ अट्ठारह करोड़ था। तो नेट प्रॉफिट में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर नब्बे परसेंट का इंक्रीज हुआ है और सिक्वेंशियली भी ये लगभग पैंतालीस परसेंट बढ़ा है। तो दोस्तों नेट प्रॉफिट में ईयर ऑन ईयर और सिक्वेंशियल दोनों ही बेसिस पर अच्छा खासा ग्रोथ हुआ है। क्वार्टर टू में अर्निंग पर शेयर सत्तर पैसे है, जो प्रीवियस क्वार्टर में अड़तालीस पैसे था और प्रीवियस ईयर के क्वार्टर टू में ये सैंतीस पैसे था। अब चलिए हम लोग एनपीए रेशियोज को देखते हैं। क्वार्टर टू में ग्रॉस एनपीए 4.62% है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये 4.95% था और प्रीवियस ईयर के क्वार्टर टू में ये 9.67% था। तो ग्रॉस एनपीए में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर 505 बेसिस पॉइंट्स की कमी हुई है और अगर सिक्वेंशियल देखें तो यहाँ 33 बेसिस पॉइंट्स की कमी हुई है।
क्वार्टर टू में नेट एनपीए 1.64 परसेंट है, जो प्रीवियस क्वार्टर में 1.75 परसेंट था और प्रीवियस ईयर की क्वार्टर टू में 2.95 परसेंट था। तो नेट एनपीए में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर 131 बेसिस पॉइंट्स की कमी हुई है और अगर सिक्वेंशियली भी देखें तो इसमें 11 बेसिस पॉइंट्स की कमी हुई है। तो एसेट क्वालिटी में तो लगातार सुधार हो रहा है। क्वार्टर टू में नेट इंटरेस्ट इनकम 3028 करोड़ है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये तीन हज़ार एक सौ इक्यासी करोड़ था और प्रीवियस ईयर के क्वार्टर टू में ये दो हज़ार सात सौ सैंतालीस करोड़ था। तो नेट इंटरेस्ट इनकम में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर 10 परसेंट का इंक्रीज हुआ है, लेकिन अगर सिक्वेंशियल देखें तो यहाँ लगभग पाँच परसेंट की गिरावट हुई है। और ये एक्सपेक्टेड ही था क्योंकि बैंक्स को ज़्यादा इंटरेस्ट देना पड़ रहा है डिपॉजिट्स पे, इसीलिए नेट इंटरेस्ट इनकम सिक्वेंशियली कम होने की ही उम्मीद थी। क्वार्टर टू में नेट इंटरेस्ट मार्जिन 3.43 परसेंट है, जो प्रीवियस ईयर क्वार्टर टू में ये 3.44 परसेंट था। तो नेट इंटरेस्ट मार्जिन में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर थोड़ी सी गिरावट दिख रही है, वैसे तो ये स्टेबल ही लग रहा है। ये गिरावट मात्र एक बेसिस पॉइंट्स का है। अब चलिए हम लोग इस बैंक के इस फाइनेंशियल ईयर और अगले क्वार्टर के गाइडेंस के बारे में देख लेते हैं और ये भी देखते हैं कि सितंबर क्वार्टर में इस बैंक ने कैसा परफॉर्म किया है। तो सितंबर क्वार्टर में इस बैंक का जो टोटल बिजनेस ग्रोथ हुआ है ईयर ऑन ईयर बेसिस पर वो 11.51 परसेंट हुआ है। डिपॉजिट में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर 8.21 परसेंट का ग्रोथ हुआ है। एडवांसेस में 17.26 परसेंट का ग्रोथ हुआ है। कासा 49.40 परसेंट पर रहा है। नेट इंटरेस्ट मार्जिन 3.43 परसेंट आया है इस क्वार्टर में। ग्रॉस एनपीए 4.62 परसेंट रहा है, नेट एनपीए 1.64 परसेंट रहा है। और इस बैंक का गाइडेंस है दिसंबर क्वार्टर के लिए कि इस बैंक में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर ग्रोथ 10 से 12 परसेंट रहेगा, डिपॉजिट का ग्रोथ 8 से 10 परसेंट पर रहेगा, एडवांसेस का ग्रोथ 14 से 15 परसेंट पर रहेगा, कासा 50 परसेंट पर के आसपास मतलब माइनस प्लस वन पे रहेगा। नेट इंटरेस्ट मार्जिन 3.25 परसेंट से 3.5 परसेंट के बीच आना चाहिए। ग्रॉस एनपीए 4.5 परसेंट से कम रहने की उम्मीद है और नेट एनपीए 1.5 परसेंट से कम रहने की उम्मीद है। अगले क्वार्टर के लिए ये गाइडेंस है। और पूरे फाइनेंशियल ईयर तेईस चौबीस का जो गाइडेंस है वो ऐसा है कि ये बैंक सोच रही है कि इस बैंक को 10 से 12 परसेंट का बिजनेस ग्रोथ होगा, डिपॉजिट ग्रोथ 8 से 10 परसेंट के बीच रहेगा, एडवांसेस में 14 से 15 परसेंट का ग्रोथ होगा, कासा 50 परसेंट से ज़्यादा आएगा, नेट इंटरेस्ट मार्जिन 3.25 परसेंट से 3.5 परसेंट के बीच रहेगा, ग्रॉस एनपीए 4 से सवा चार परसेंट के बीच रहेगा और नेट एनपीए एक से नीचे ही आने की उम्मीद है। तो गाइडेंस तो मुझे अच्छा ही लग रहा है, इस हिसाब से देखें तो इस बैंक का रिजल्ट अच्छा ही है और बैंक ने अच्छा ही गाइडेंस भी दिया है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, अब आपसे अगली वीडियो में मुलाकात होगी। बहुत बहुत धन्यवाद।